आप सब कैसे हैं दोस्तों आज मैं शियर कहने बाली हूँ ये पोटेटो वेज़िस रेसिपी इसके पहले मैं तोल लेती हूँ ये इंग्लिश कॉरियोंडर लीब्स प्लैंड की पुछ पत्ते ये देखे पोटेटो वेज़िस बनाने के लिए मैंने या पर लिया है एक बरे स प्लैज के आलू देखी सकते हैं दोस्तों और लिया है गार्लिक क्लोप्स कोरियोंडर लीब्स और मैंने यहाँ पर लांच में खाने के लिए बना रही हूँ चावल दाल मूम दाल को मैंने नमप और हल्दी देकर बॉयल होने के लिए छोड़ दिया है और यहाँ पर चिकेन कड़ी मैंने पहले से ही त्यार करके रखी हूँ सबसे पहले पुटटो को दो टूकरों में काट लेते हैं छिलका समय और फिर एक हिस्से को मीडिल की तरब से काट लेते हैं लंबे लंबे करके काटना है दोस्तों फिर और एक बड़ काटना है मिडिल की तरब से छिलका समित काटना है ऐसे करके देखी सकते हैं कैसे काटा है मैंने यह देखें आलू को लंबे लंबे करके काट लिया है अब हम इस आलू को एक बोल में तोल कर अच्छे से वश कर लेते हैं वश करना हो गई है देखी सकते हैं पील को हटाना नहीं है ऐसे ही रख देना है गैस की ख्लेम को आन करके पिशर को चरा दिया है अब काटे हुए आलू को पिशर में दे देना है पानी सामित अब देना है इसमें थोड़ी सी नमप 1 टेविल स्कून बोईल होने के लिए छोड़ देना है वन हुसल पंडे पर गैस की फ्लेम को आफ कर देना है इधर गालिक छील लेंगे और कॉरियोंडर लिप्स को काट लेंगे छोटो छोटे पीसेस करके गालिक को छीनना हो गई है, कौरियोंडर लिप्स को छोटोचोटोचोटो पीसेस में काट लिया है और लिया है एक स्मॉल ग्रेटर स्मॉल ग्रेटर की मेदद से गालिक को ग्रेट कर लेते हैं सबसे पहले गार्लिक को ग्रेट करना हो गई है अब मैंने लिया है एक बोल और लिया है एक विस्क एक बेटर बनाना है बटर बनाने के लिए मैंने लिया है 4 टेबिल स्कून माईदा, 2 टेबिल स्कून चाबल की आटा अब इसमें दे देना है ग्रेट किया हुआ गार्लिक और चॉप्ट कोरियॉंडर लेग्स अब देना है कॉण फ्लावर, 2 टेबिल स्कून अब दिया है वान टीश्पून चिली फ्लेक्स मिक्स्ट कर देना है अब गैस की फ्लेम को अन करके तर्का पैन को चरा दिया है तर्का पैन गरम होने पर दे रही हुआ थोड़ी सी बाटर मिल्ट होने के लिए मिल्ट होने पर दे देना है इसमें देकर मिस्ट कर देना है मिक्स्ट कर दिया है मिक्स्ट करने के बाद ऐसी होनी चाहिए ऐसे करके यह देखे अब थोड़ी थोड़ी करके पानी देकर बैटर बनाना है एक पतला सा बैटर कॉंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए एक पतला सा बैटर देखी सकते हैं ऐसी डाल गल गई है इधर आलू भी बॉयल हो गई है डाल को चराय हुए गैस की प्लेम को आफ कर दिया है आप आलू को चान लेते हैं छली की मदद से पानी निकल लेते हैं इधर चावल भी हो गई है इसे भी चान लेते हैं आलू बॉयल हो गई है एक फॉर्प की मदद से दिखा रही हुँ देखी सकते हैं दोस्तों धोरी सी पानी गरम होने के लिए छोड़ दिया हुँ और इधर तर्गापन को चरा दिया है पानी गरम होने पर देड़े ही हुँ दाल में और उसी रैस के ऊपर फीर से चरा दिया है दाल को ए देखे और इधर पैन भी गरम हो गई है पैन गरम होने पर देड़े ही हुँ वन टेपी स्पून गी गी मिल्ट होने पर देड़े ही हुँ तेज पत्ता एक लाल सुखी मिल जीरा और एक ग्रीन कार्डमम थोली देरी के दिये फ्राई करना है फ्राई करना हो गई है आप डाल में इसे तरका लगा देते हैं और गैस की फ्लेम को आफ कर दिया है डाल में एंड में देरी हूं हाप टीस्पून सुगर थोड़ी सी गरम मसला पाउडर यह दाल हो गई है यह देखे आप गैस की फ्लेम को आफ कर देंगे इधर गैस की फ्लेम को आउन करके कराई को चरा दिया है कराई गरम होने पर दे रही हूँ ऑईल फ्राई करने के लिए अब बैटर को और एक बर फाटना है फाटने के बाद बॉयल आलू को नेना है छिलका समेत आलू को डिप करना है बैटर में डिप करके एक्स्टा बैटर को निकल देना है इस तरह फिर ऑईल में छोड़ देना है एक एक करके करके देना है पीफ्रेकरण देना है इस देंना है शोड़ देना है और देना है र्खिक साइट को भी फ्राई कर लेना है लाइट गूल्डन करके फ्राई करना हो गई है अब गैस की फ्लेम को आफ करके इसे तोलने की हूँ यह देखे क्रिस्पी और फ्लापी पुटटो वेज़ेस तयार हो गई है अब मैं सार्व कर रही हूँ लांच में लिया है चावल सेलद चिकन करी दाल और यह पुटटो वेज़ेस अगर आपको ए रेसिपी अच्छी लाइगी है तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब मैं चैनल तो फिर मिलूंगी बाई बाई दोस्तों यह बाई जुटों कर दो सुब्सक्राइब